Hello everybody, this is Dhigraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video लेक्चर में हम पढ़ेंगे Cotton Mills Come Up. ये क्या चीज है? देखिए, ये समझने से पहले अभी आपको पहले की कहानी समझना होगा थोड़ा सा, तो हम रिलेट करते हैं एक बार। अभी तक हमने क्या पढ़ा है? अभी तक हमने चैप्टर में देखा है कि किस तरह से इंडियन टेक्सटाइल जो थी उसकी कितनी वैल्यू थी ऑल ओवर the world, बहुत ज्यादा वैल्यू दी जाती थी। अब प्रोड्यूस कौन करता था? Weavers. Weavers कौन थे ये बताया मैंने आपको। लेकिन फिर मैंने बताया कि जो इंडियन Weavers थे जो fine quality of textile produce करते थे, तो यूरोप में, ब्रिटेन में इंडस्ट्रीज आने से उन Weavers ने कितना कुछ सफर किया। इंडियन टेक्सटाइल धीरे धीरे डिक्लाइन होने लगा। यहां तक देखिए हमने चीजें। अब इंडियन टेक्सटाइल डिक्लाइन हो रहा था, ठीक है, Weavers की हालत खस्ता होते जा रही थी। और फिर मैंने आपको बताया कि अब जब Weavers अनएम्प्लॉयड हो गए थे तो Weavers कहां जाएंगे। तो लास्ट पॉइंट जो हमने लास्ट Video लेक्चर में डिस्कस किया था उसमें क्या बताया था कि Weavers कॉटन मिल्स में जाएंगे। अब ये कॉटन मिल्स कहां से आई, क्या है, ये समझाता हूं। तो देखो, अनलाइक Weavers, Weavers क्या अपने घर में प्रोड्यूस कर रहे हैं, अपने हाथ से अपनी छोटी सी मशीन, चरखा, तकली, उनसे हैंडलूम से प्रोड्यूस करते थे क्लोथ्स। लेकिन अब क्या हो रहा है, कॉटन मिल में एक फैक्ट्री टाइप से स्ट्रक्चर बना दिया गया है, सारी चीजें एक ही छत के नीचे, ठीक है, under the one roof everything is being produced, ठीक है। And those structures were known as cotton mills, उन्हें कॉटन मिल्स कहा जाने लगा, ठीक है। अब वो चीजें जब क्या होता है इंडिया में धीरे धीरे फ्लरिश होती है। और ये मिल्स ही कहां आई थी, ये कॉटन मिल्स वगैरह जो इंडस्ट्रीज थी ये यूरोप में आई थी। तो उसी तरह से इंडस्ट्रियलाइजेशन अगर आप कहें तो इंडस्ट्रियलाइजेशन जो यूरोप में हुआ उसका रेप्लिका इंडिया में भी, इंडिया में भी लोगों ने अब घर में प्रोडक्शन नहीं करेंगे, वो इंडिया में सोचा उन्होंने कि हम भी इंडस्ट्रीज लगाएं और फिर कंपीट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, in India also cotton mills started emerging, ठीक है, कॉटन मिल्स आना स्टार्ट होती है। तो the first cotton mill in India Bombay in 1854, ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। पहली कॉटन मिल कहां आई? बॉम्बे 1854 में, बॉम्बे में आई है, 1854 में आई है, ठीक है। And Bombay become the hub of cotton textile. Slowly and gradually क्या होता है कि बॉम्बे है, बॉम्बे मतलब आज का मुंबई, तो मुंबई क्या होता है कि मुंबई कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का हब बन जाता है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि क्या हुआ था, एक दिन भगवान आए थे ऊपर से और आशीर्वाद देके गए थे। नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो बॉम्बे जो है वो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का हब क्यों बनता है वो समझिएगा, वाई, ठीक है। There are multiple reasons for that. What are those reasons? पहला रीजन समझिए, important port for the export of raw material, raw cotton from India. अब जैसे अगर बॉम्बे की आप पोजीशन देखते हैं, ये हमारा प्यारा देश इंडिया, ठीक है। तो अब क्या होता है कि यहां पे बॉम्बे है महाराष्ट्र में। अब जैसे, ओहो ठीक है, फिर से आ जाएगा, चलो। तो अब ये बॉम्बे है। अब बॉम्बे से क्या होता था कि ये इधर पूरा क्या है, समुद्र है, ये अरेबियन सी है ना। तो अरेबियन सी में क्या होता है, जहाज चलते थे। अब जहाज से आप क्या कर सकते हो, तो जो ब्रिटेन कॉटन जा रहा था, रॉ कॉटन, तो रॉ कॉटन भी कहां से जाता था, यहां पे पोर्ट फैसिलिटी होने के कारण, सी पोर्ट थे, तो सी पोर्ट फैसिलिटी होने के कारण क्या है, सारी चीजें इधर से उधर क्रिस क्रॉस करती थी थ्रू the ocean roots. तो ये एक इंपॉर्टेंट सेंटर बन गया Bombay, important port for export of raw cotton from India, ठीक है। फिर क्या है, close to the vast black soil tracts. अब देखो क्या है, ये पूरा महाराष्ट्र, आधा मध्य प्रदेश, गुजरात, ये जो इतना सॉइल एरिया है, तो ये सॉइल कैसी है हमारे देश में, ब्लैक सॉइल। और आपने जियोग्राफी में पढ़ के आए हो, which soil is best for the cultivation of cotton, तो black soil is the best soil for the cultivation of cotton. तो उस सेंस में क्या है कि Bombay was in the vicinity of black soil, ठीक है। यहाँ पे आजू बाजू क्या है कि ब्लैक सॉइल बहुत ज्यादा थी, तो उसके चक्कर में एक एडवांटेज ये हो गया कि यहाँ बॉम्बे में कॉटन टेक्सटाइल ग्रो हो सकती है। क्यों? क्योंकि कॉटन टेक्सटाइल्स को रॉ मटेरियल आसानी से मिल जाएगा। अवेलेबिलिटी ऑफ लेबर, अब पॉपुलेशन ज्यादा रही है, पॉपुलेशन ज्यादा रहने के कारण यहाँ पे लेबर बहुत इजीली अवेलेबल है, जो कहां काम कर सकते हैं, कॉटन मिल्स में काम कर सकते हैं। तो कॉटन मिल्स जो है वो कहां, वहीं लगाएंगे ना जहां आपको लेबर मिल पाएगा। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में हमने देखा था कि वो जो इंडस्ट्रीज वाला चैप्टर पढ़ा था, there are multiple factors which are required to be considered before setting up any industry. तो उसमें मैंने आपको बताया था कि लेबर अवेलेबिलिटी भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रिलेट करके पढ़ो, बड़ा मजा आएगा। अगर आप ऐसे पढ़ोगे कि नहीं नहीं सिर्फ History पढ़ना है तो History History पढ़ूंगा, मजा नहीं आएगा। History को ज्योग्राफी से जोड़ो, सिविक्स से जोड़ो, जहां से जोड़ते बन रहा है। तो उस तरह से क्या है कि यहाँ पे देखो लेबर्स भी अवेलेबल थे बॉम्बे में, ठीक है। पारसी एंड गुजराती बिजनेसमैन, अब ये बिजनेसमैन क्या करेंगे, तो भैया देखो बिजनेसमैन के पास पैसा है, पैसा है तो क्या है, इंडस्ट्री लगाई उन्होंने, इंडस्ट्री लगाई तो धीरे धीरे वो फ्लरिश होने लगी। और in that sense we used to say that Bombay become the hub of cotton textiles. Clear? तो ये सारा सब कुछ हमने देखा कि बॉम्बे क्यों कॉटन टेक्सटाइल का हब बन गया। अभी अब हम वापस टॉपिक पे एक बार आते हैं कि Cotton Mills Come Up, तो इस तरह से धीरे धीरे कॉटन मिल्स आना स्टार्ट होती है, ठीक है। अब आपके मन में सवाल कि क्या सिर्फ बॉम्बे में ही कॉटन मिल्स डेवलप हुई थी? नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। What about the other cities? तो जी हाँ, दूसरी सिटीज में भी कॉटन इंडस्ट्रीज, कॉटन मिल्स जो है वो आना चालू होती है। तो mills came up in other cities too, Ahmedabad, Kanpur, United Province, ये उत्तर प्रदेश है यूनाइटेड प्रोविंस, ठीक है। तो 1861 वगैरह ऐसे धीरे धीरे टाइम पीरियड में क्या होने लगी कि दूसरी जगह पे भी कॉटन मिल आना स्टार्ट हो गई, ठीक है। तो cotton mills started emerging in our country. लेकिन अब दिक्कत क्या थी कि जो कॉटन मिल्स बढ़ रही थी ना, और ये कॉटन मिल्स, दिक्कत नहीं, मतलब ये तो एक तरह का फायदा ही हो गया कि बढ़ती कॉटन मिल्स क्या चाह रही थी कि ज्यादा से ज्यादा लेबर्स आए काम करने के लिए, ठीक है। अब मशीन इतना भी ऑटोमेटेड नहीं हुआ था उस समय कि सब अपने आप चले आज की तरह, ठीक है। तो वहां पे आपको लेबर चाहिए रहते थे कंपनी के अंदर काम करने के लिए, आपकी कॉटन मिल्स के अंदर काम करने के लिए। तो क्या होता है कि लेबर्स की जब डिमांड बढ़ी तो माइग्रेशन भी बढ़ गया। समझना इस चीज को पिछले टॉपिक से जोड़ो। मैंने आपको बताया कि बहुत सारे Weavers क्या हो गए, अनएम्प्लॉयड हो गए। पीजेंट्स जो हैं, तो इससे पहले वाले चैप्टर में पढ़ा था कि अब, अ, क्या कहते हैं, मतलब रिवॉल्ट ऑफ 1857 के भी पहले जो हमने पढ़ा था ट्राइबल डिकूज वाला पढ़ा था, और ट्राइबल डिकूज के पहले पढ़ा था रूलिंग दी कंट्री साइड। तो इन सारे चैप्टर्स में एक जो थ्रेड आप कनेक्ट करोगे, वो चैप्टर हमने क्या, अ, वो थ्रेड क्या कनेक्ट किया था हमने कि ब्रिटिश रूल के टाइम पे पीजेंट्स परेशान, जमींदार भी परेशान, सारे लोग परेशान थे। और वो क्या होने लगे, अब रिवॉल्ट में भी जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था उन्होंने सोचा बाद में कहीं पुलिस पकड़ना ले, ब्रिटिश आर्मी पकड़ना ले, तो लोग माइग्रेट करने लगे। तो माइग्रेशन एक बड़ा रीजन रहा, डर, डर एक बड़ा रीजन रहा। डर के अलावा उनकी मजबूरियाँ रही, और वो सारा माइग्रेशन कहाँ पे अब्जॉर्ब कर लिया गया, ये जो लेबर डिमांड थी, क्योंकि वो शहर में आए तो ऐसा नहीं कि उनकी रेड कारपेट एंट्री होगी, बस आइए आरती थाली लेके पहुँच गए उनके स्वागत के लिए। उन्हें संघर्ष करना था, यहाँ के शहर में आके काम ढूंढना था। और कॉटन मिल्स जो नई नई स्टैब्लिश हो रही थी, तो उन कॉटन मिल्स में क्या था, काम था, जॉब थी। तो इसके चलते क्या होता है कि यहाँ पे सारे लोगों को अब्जॉर्ब कर लिया गया, सारे लोगों को जॉब मिल गई, ठीक है। तो thousands of poor peasants, artisans, agricultural labourers move to the cities to work in mills, ठीक है। तो काम करने के लिए सारे लोग यहाँ तक मूव करके आ गए। अब क्या है, challenges faced by the Indian textile industry. अब देखो अभी कंफ्यूज हो जाओगे दो मिनट में, आप बोलोगे कि पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि चैलेंजेस इंडियन कॉटन, मतलब जो कॉटन टेक्सटाइल है वो भी चैलेंज फेस करती है, यहाँ फिर वो टॉपिक क्यों पढ़ रहे हैं। तो देखो वहाँ हमने वीवर के पर्सपेक्टिव से देखा था कि जो हमारा टेक्सटाइल था, जो कपड़े बनाए जा रहे थे, वो हमारे कपड़े किन चीजों से कंपीट कर रहे थे। यहाँ हम क्या देख रहे हैं, challenges faced by Indian textile industries. हम इंडस्ट्रीज के पर्सपेक्टिव से देखेंगे कि हमारी जो टेक्सटाइल बनाया गया है, ठीक है, तो वो हमारी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री को क्या चैलेंजेस फेस करना पड़ रहे थे। हम देख रहे हैं कि Cotton Mills Come Up, ठीक है, तो हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज आ रही है मार्केट में, और उन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज को क्या चैलेंज फेस करना पड़े। तो पहली चीज क्या है, difficult to compete with cheap textile imported from Britain, ठीक है। तो ब्रिटेन से जो कपड़ा आता था ना, वो रिलेटिवली, देखो ब्रिटेन से कपड़ा आता था वो सस्ता नहीं रहता था, इसलिए हमने अभी पिछले वीडियो में पढ़ा था क्या कि एक क्या कह सकते हैं, आशा की किरण क्या देखने को मिली थी, एक आशा की किरण ये देखने को मिली थी कि यहाँ गरीब लोग जो थे कोरस कॉटन जो पहनते थे तो वो हमारे ही वीवर प्रोड्यूस कर रहे थे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, देखो difficult to compete with the cheap textile imported from Britain. तो ब्रिटेन से जो कपड़ा आ रहा है, तो मान लो अगर वो सौ रुपए का, जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, तो जो बहुत गरीब है तो उसके लिए तो क्या है, बीस रुपए पचास रुपए वाला कपड़ा है, तो एक मार्केट तो वो अलग ही था, उसकी तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं। लेकिन ये जो सौ रुपए का आया और इंडिया में जो कॉटन मिल कपड़ा बना रही है उसी क्वालिटी का, वो कपड़ा इंडिया में मान लो एक सौ बीस रुपए का बन रहा है, तो अब क्या हो गया, कौन सा सस्ता है, तो कहने को महँगा है लेकिन ये इससे तो सस्ता है ना, तो रिलेटिविटी का कंसेप्ट है, ठीक है। तो difficult to compete with the cheap textile imported from Britain, तो ब्रिटेन से जो कॉटन टेक्सटाइल इंपोर्ट किए गए थे वो क्या थे, रिलेटिवली सस्ते थे, और उनके साथ में हमारी जो इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज थी, इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज कंपीट नहीं कर पा रही थी। तो पहला चैलेंज ये रहा, आया ना समझ में। आगे देखो क्या है, the colonial government in India usually refuse protection to local industries. देखो ये एक अच्छी चीज है समझने वाली है, ये बताती कि क्यों ब्रिटिश रूल को हमने अपनाया नहीं, क्यों हमने उसे अपना नहीं माना और क्यों वो पराया सा लगता था ब्रिटिश रूल। ठीक, क्या होता है कि अब ये देश है, अब इस देश में अगर इंडस्ट्रीज डेवलप हो रही है धीरे धीरे, ठीक है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, थोड़ी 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 इंडस्ट्रीज आ रही है प्यारी सी, तो अब ये इंडस्ट्रीज आएगी तो गवर्नमेंट किसी भी देश की क्या करेगी, अपनी इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्शन देगी, ट्रेड बैरियर्स लगा देगी कि बाहर से कोई बड़ी इंडस्ट्री आके इन्हें घाटा ना पहुंचा दे, बाहर से कोई प्रोडक्ट लाके इन्हें घाटा ना पहुंचा दे, ठीक है। तो हमारे गवर्नमेंट, हमारे देश की गवर्नमेंट ये करेगी, ठीक। लेकिन अब उस समय ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, British government, the colonial government in India usually refused protection to local industries. तो उन्होंने, क्योंकि ये जो इंडस्ट्रीज से क्लोथ्स बन के बाहर से आ रहे थे तो ये उनके देश से आ रहे थे, ब्रिटेन मेड क्लोथ्स आ रहे थे, पिछले वीडियो में बताया। अब जब ब्रिटेन से क्लोथ्स आ रहे हैं यहाँ पे, तो वो जो ब्रिटेन से क्लोथ्स आ रहे थे, ठीक है, तो वो उन्हें प्रोटेक्शन, इंडिया में जो इंडस्ट्रीज है उन्हें प्रोटेक्शन क्यों देगी कॉलोनियल गवर्नमेंट? वो तो चाहेगी ना कि उनके कंपनी, उनकी कंट्री के कपड़े बिके यहाँ पे। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम थी क्या कि हमारी जो इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी तो उसमें क्या है, पहला तो वो इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्री से उतना सस्ता कपड़ा प्रोड्यूस नहीं हो रहा था। दूसरी दिक्कत ये हो रही थी कि जो कॉलोनियल गवर्नमेंट थी in India usually refuse protection to local industries, तो लोकल इंडस्ट्रीज को कोई एज सच मेजर प्रोटेक्शन नहीं मिला और उसके चलते हमारी जो लोकल इंडस्ट्रीज थी उन्होंने बहुत ज्यादा सफर किया, बहुत ज्यादा चैलेंजेस फेस करना पड़ा, ठीक है। But this situation change after the first world war. और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, जैसा आप देखोगे कि 1854 में पहली कॉटन मिल आ गई थी, तो 1854 से लगा के फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 1914 में स्टार्ट हुआ है, तो ये लगभग लगभग साठ सालों का टाइम पीरियड हो गया, ठीक है। तो ये साठ सालों तक हमारी इंडस्ट्रीज ने संघर्ष करा, चैलेंजेस फेस करे, लेकिन लेकिन चीजें बदलती है कब? लेकिन चीजें बदलती है साठ सालों के बाद में। कैसे? जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होता है ना, तो वहां पे सिचुएशन चेंज हो जाती है। अब आप बोल रहे होंगे मन में, सर बताओ कैसे चेंज होती है, ठीक है, हाउ, तो वो मैं बताता हूं। देखो क्या हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे ब्रिटेन की इंडस्ट्रीज अब कपड़े नहीं बना रही हैं, ठीक है। अब वो क्या बनाएंगी, तो वो लड़ाई लड़ रहे हैं ना, तो वो क्या बोलते हैं, जूते चप्पल और कपड़ों से लड़ाई लड़ने नहीं जाएंगे ना, उन्हें हथियार चाहिए रहेंगे। तो ब्रिटेन की सारी इंडस्ट्रीज व्यस्त हो गई किसमें, वॉर वॉर नीड्स को फुलफिल करने में, ठीक है। वो उनके लिए क्या बना रहे हैं, वो उनके लिए बम गोले बारूद ये सारी चीजें बना रहे हैं, सारे आर्म्स एमुनिशन बना रहे हैं। तो उस समय पे आप ऐसा नहीं है कि आर्म्स एमुनिशन बनाएंगे तो कपड़े पहनना छोड़ देंगे, ठीक है, उल्टा मिलिट्री नीड्स बढ़ जाएगी उनकी, उन्हें बूट्स चाहिए रहेंगे, उन्हें मिलिट्री ड्रेस चाहिए रहेगी, सारी चीजें चाहिए रहेगी। तो उस सेंस में क्या होता है कि जब उनकी इंडस्ट्रीज बिजी हो गई तो हमारे यहाँ क्या हो गया, वहां से जैसे इंडिया था और इंडिया में जो ब्रिटेन से प्रोडक्शन प्रोडक्ट्स आते थे वो प्रोडक्ट्स आना अब क्या हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे, ठीक है। और उल्टा उनकी जो जरूरतें हैं तो उनकी जरूरतों को भी कौन पूरा करेगा, इंडिया की इंडस्ट्रीज। तो इसके चलते क्या होता है, ये जो लिखा है कि situation change after first world war, तो जो कॉटन मिल्स आई, कैसे आई मैंने आपको वो बताया। शुरुआत में क्या हुआ कि कॉटन मिल्स जो फ्लरिश हो रही थी तो उसे कुछ चैलेंजेस फेस करना पड़े, ये भी मैंने आपको बताया, ठीक है। अब चैलेंजेस फेस करना पड़ रहे थे, लेकिन ये सिचुएशन सुधरती कब है, after the first world war. तो ये सिचुएशन थोड़ा सा इसमें बदलाव चेंज कब आता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे। आ गया समझ में? तो this was all about cotton mills come up, ठीक है।
अब ये यहाँ पे हमारा टॉपिक जो है, तो चैप्टर जो है, तो चैप्टर का एक पार्ट कंप्लीट होता है, कौन सा वाला? Weavers वाला। अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से Iron Smelters के बारे में पढ़ेंगे। Iron Smelters मतलब क्या है? आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री से रिलेट करके पढ़ेंगे। अभी ये वीवर वाला हमने पूरा textile industry, to be more precise cotton textile industry से पढ़ा है रिलेट करके। अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में क्या पढ़ेंगे? नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से हम स्टार्ट करेंगे आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री वाला पार्ट। क्लियर? ये भी इंटरेस्टिंग होने वाला है बिल्कुल, अ, अभी तक जिस तरह से सारी चीजें इंटरेस्टिंग होते आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.